Audio Jungle.
अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे हम दोनों की तरह। आज एक और वीडियो, उसका टाइटल है,
उसका टाइटल है जी Indian origin ship uploading 50,000 ton wheat in Pakistan और indiplus news की ये वीडियो है और लाजमी सब्सक्राइब करें और चेक करें, इनका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अच्छी वीडियो क्रिएट करते हैं, इन्फॉर्मेटिव वीडियो होती है, लाजमी विजिट करें इनके चैनल पे भी और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।
प्लीज़ स्ट्रेट चलते हैं वीडियो की तरफ। मेरा नाम है मलिक सकलाइन पर मेरे साथ हैं So guys let's start.
Rana Mohammad Ali.
50,000 टन का गेहूं लेकर भारत का जहाज पहुंचा पाकिस्तान के gwadar port. MV लीला चेन्नई पहुंचा पाकिस्तान के ग्वादर। तो दोस्तों, इस बारे में किसी को शक नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर क्राइसिस पे क्राइसिस चल रहे हैं और उनके देश में आटे की भी किल्लत होने लगी थी। इस आटे की किल्लत से निपटने के लिए पाकिस्तान भारत की सरकार के पास तो नहीं आया, लेकिन रशिया की सरकार से उन्होंने 4.5 लाख मीट्रिक टन का गेहूं खरीदने की डील फिक्स करवा ली।
बिल्कुल।
लेकिन दोस्तों देखिए तो सही, कैसा एक आश्चर्य होता है कि भारत से जितना दूर पाकिस्तान जाता है उतना ही करीब भारत के आ जाता है। इस 4.5 लाख मीट्रिक टन के गेहूं को मंगाने के लिए इन्होंने शिपों को टेंडर देना शुरू किया और उस टेंडर के अंदर भारतीय मूल के एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है anil sharma. उनकी कंपनी है ग्लोबल मार्केटिंग सिस्टम। उनकी कंपनी को टेंडर मिल गया और उन्होंने 50,000 मीट्रिक टन का जो एक गेहूं है अपने शिप के अंदर लादकर रशिया से पाकिस्तान के gwadar port पहुंचा दिया है।
ये आटा सही,
सारा मामला जानेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर महंगाई बहुत हो गई है, 40% से ज्यादा इनकी फूड इन्फ्लेशन चल रही है, यानी कि खाने पीने की चीजों में 40% की महंगाई देखने को मिल रही है और 50 सालों का रिकॉर्ड इनके देश में महंगाई ने तोड़ दिया है।
बिल्कुल जी,
इस महंगाई को कंट्रोल करने के लिए इन्हें चाहिए सस्ता गेहूं, तो इन्होंने रशिया से मंगाया है। कहां से मंगाया है? रशिया के अंदर एक जगह है और एक पोर्ट है जिस पोर्ट को कहते हैं novorossiyak port. ये पोर्ट तुर्की के पास ही पड़ता है और तुर्की के बीच में से होता हुआ ये पाकिस्तान के gwadar port पहुंचा है। इसकी डिस्टेंस कितनी है दोस्तों? इसकी जो डिस्टेंस बताई जा रही है 4912 नॉटिकल माइल की बताई जाती है, लेकिन किलोमीटर में बदलें तो 9097 किलोमीटर इसकी डिस्टेंस है। रशिया के पोर्ट से ये जो जहाज है गेहूं को लादकर 10 फरवरी को चलता है और 1 मार्च तक ये gwadar port पर पहुंच जाता है और अनलोडिंग की प्रक्रिया शुरू हो रही है।
दोस्तों, ये जो जहाज है MV लीला चेन्नई, ये नाम से ही आपको पता लग रहा है कि भारतीय मूल पर इसे रखा गया है MV लीला चेन्नई। ये जो एक जहाज है ये ग्लोबल मार्केटिंग सिस्टम नाम की कंपनी का है। इस कंपनी के पास 40 जहाज हैं और ये कंपनी भारतीय मूल के anil sharma ने ही फाउंडेड की है। ये अमेरिका बिजनेस काउंसिल के एक प्रोफेसर भी रह चुके हैं और बाकायदा 10 सालों से भी प्लस समय के अंदर इन्होंने प्रोफेसरिंग वाला काम किया, लेकिन इन्हें भारतीय एक शिपिंग इंडस्ट्री वालों ने ही एक अपॉर्चुनिटी दी और उसके चलते ये शिपिंग के बिजनेस में आ गए। दरअसल अमेरिका की एक फ्लीट है MARAD। इस फ्लीट का ये काम होता है कि दुनिया भर के अंदर अपनी शिपों के अंदर सामान लाद लाद कर दुनिया भर के कोने कोनों के अंदर भेजा जाए। जब भी किसी देश के अंदर जंग होती है या फिर कोई देश कहता है कि हमें ऐड दो, तो इस फ्लीट को काम दिया जाता है कि अमेरिका के अंदर पड़ा हुआ सारा सामान लाद कर ये उस देश के अंदर लेकर जाएं। या फिर अमेरिका की सेना को अगर सामान भेजना होता है तो इस शिप के थ्रू ही इनकी जाती है और इनकी MARAD नाम की 12,000 से ज्यादा शिपों की फ्लीट है। दोस्तों, ये एक शिपिंग इंडस्ट्री में एक फ्लीट है और इसके जो जहाज है आप स्क्रीन पर देख रहे हो। और जब इनके जहाज पुराने हो जाते हैं दोस्तों तो वो इनके टेंडर जारी करते हैं। अब अमेरिका की आर्मी के जहाज हैं तो सब कुछ इन्हें सही चाहिए, थोड़ी सी भी कमी आती है तो ये शिपों को बेचना शुरू कर देते हैं और अच्छी कमाई करके फिर नए शिप अपनी फ्लीट के अंदर एंट्री करते हैं। अब अमेरिका की ये जो कंपनियां हैं ये अपने जहाज बेच रही थी। भारत के जो रिसाइकल करने वाले जहाज हैं, भारत की रिसाइकलिंग कंपनियां क्या करती हैं, अमेरिका वालों ने ये जहाज बेचे तो भारत वालों ने खरीद लिए, खरीद कर इसे मरम्मत कर दी और फिर इन्होंने अपने देश के अंदर इसकी एक फ्लीट को एक ऑपरेशनलाइज करना शुरू कर दिया या फिर इसकी मरम्मत करके इन्होंने दुनिया के तीसरे देश को बेच दिया। तो भारत के रिसाइकलरों को अमेरिका के अंदर इस शिपों को बिड करने के लिए एक प्रॉब्लम फेस हो रही थी। 1990 का समय था, तो भारतीय रिसाइकलरों ने इनको कांटेक्ट किया, तो इन्होंने इस अपॉर्चुनिटी को देखते हुए शिपिंग इंडस्ट्री के अंदर इन्होंने कदम रखा। और दोस्तों, पिछले 13 सालों से ये शिपिंग इंडस्ट्री के अंदर टॉप 100 मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पीपल के अंदर एंट्री हो गए हैं और इनके पास 40 जहाज हैं और 4000 से ज्यादा जहाजों को ये नेगोशिएट कर रहे हैं और रिसाइकलिंग का काम उन शिपों के अंदर करने के लिए लगातार जोर मार रहे हैं। दोस्तों, MARAD नाम की वेसल्स के ये सबसे बड़े बायर बन चुके हैं और ये रिसाइकल करके तीसरे देश को बेचने का काम करते हैं। और भारत के अंदर ये गुजरात के अंदर बिलोंग करते थे और इनकी जो फैमिली गुजरात के अंदर थी वो रिसाइकलिंग का काम बहुत अच्छे तरीके से करती थी, चाहे कपड़े हों चाहे शूज़ हों। ये आपको पता ही है, भारत के अंदर परिवारों के अंदर आम बात है कि वो चीज़ों को रिसाइकल करके उसको यूज़ करना बहुत बखूबी तरीके से जानते हैं। और anil sharma के भी खून खून में है कि इस तरीके का काम वो करें और इस इंडस्ट्री में आकर उन्होंने शिपों को रिसाइकल करना शुरू किया और आज दुनिया में नाम कमा रहे हैं। हालांकि ये रहते तो अमेरिका के अंदर इन्होंने अपना सारा बिजनेस देखा, अभी ये दुबई के अंदर सारा कामकाज देख रही हैं और वहीं से ही पाकिस्तान ने ये 50,000 मीट्रिक टन का गेहूं इन्हें कहा कि हमें हमारे लिए शिप करवा दो और बेसिकली इन्होंने शिप करवा दिया है। क्या कहना चाहोगे दोस्तों इस न्यूज़ के बारे में, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।
गाइस वीडियो आप लोगों ने देख ही ली है और वैसे वही बात है कि इंडिया हमारे नज़दीक पड़ता है और हम गंदम कहाँ से मंगवा रहे हैं, रशिया से मंगवा रहे हैं, क्योंकि हम इंडिया से मतलब वो हमारा जो भी मतलब तनाव चल रहा है उसकी वजह से वो हेल्प नहीं मांग रहे इंडिया से।
जी बिल्कुल
हालांकि इंडिया ने कहा भी था कि हम देते हैं आप लोगों को गंदम, लेकिन पाकिस्तानी ने जो है वो सुना ही नहीं है, उन्होंने दिया ही नहीं है और नज़दीक है और वो अपनी अकड़ दिखा रहे हैं।
देते हैं, अपनी अकड़ में है।
वही कहते हैं ना कि चूड़ों वाली अकड़ है पाकिस्तान में और कुछ भी नहीं है, सुखी फूफ आई है। और वो रशिया से मंगवा, रशिया से अब 20 दिन लग रहे हैं आने के लिए और साथ इंडिया है वहाँ से मंगवा लें।
बिल्कुल।
और लेकिन जितना भी दूर जाएगा आखिर आपको दी तो एक इंडियन ने लेकर दी है, मतलब लेकर आया शिप में, तो फिर तो ना लो ना आप, क्योंकि आप तो रशिया से ले रहे हो और टेंडर जो है वो इंडियन को मिल गया है।
बिल्कुल इंडियन है बिल्कुल।
तो <clears throat> बाकी ये है कि इंडिया से ही सारे तल्लुकात अच्छे होने चाहिए और जितनी महंगाई हो रही है इंडिया से मतलब वो सारा कुछ करना चाहिए। हो सकता है इंडिया से दोस्ती करेंगे, इंडिया से लेंगे चीज़ें तो कम मार्जिन में मिल जाएँ चीज़ें, लेकिन ये पाकिस्तान जो है ना ये अपनी अकड़ अपनी अना नहीं छोड़ेगा और बस इसी में जो है ना वो कभी भी दोस्ती मेरे ख्याल में हो नहीं सकती।
हम्म। और इसी में मरेगा।
हालांकि जब जो ऐसा एक पॉइंट आया हुआ है पाकिस्तान पे कि पाकिस्तान के पास कुछ भी नहीं है, महंगाई इतनी हो चुकी है, यही अच्छा वक्त है कि अगर इंडिया और पाकिस्तान दोनों मिलकर एक दोस्ती कर लें और अपने पुराने जो भी झगड़े हैं वो मसले हैं वो हल हो जाएं तो बेहतर है।
हम्म।
लेकिन मेरे ख्याल में ये नामुमकिन सही लगता है मुझे तो।
मुश्किल है, मुश्किल है।
और देखें अभी क्या होता है। बाकी ये है कि पाकिस्तान को तो सुखी आकड़ लेके बैठा हुआ है और कुछ भी नहीं है, खाने के लिए दाने नहीं है। वो क्या मिसाल थी, घर दाने नहीं बेबे बयान गई है, भूल गया था मैं मिसाल।
मिसाल सही।
बाकी ये है कि ओवरऑल वीडियो अच्छी थी, इंफॉर्मेशनल वीडियो थी और एक जानकारी मिली है हमें।
बिल्कुल।
तो इससे पहले इस वीडियो तक देखने से पहले जो है वो हमें पता ही नहीं था कि हमारे पास इधर गंदम भी है ये।
पता ही नहीं,
लेकिन ये है कि गरीबों के लिए चलो हल हो जाएगा मसला।
बहुत ज़्यादा।
हमारे पास तो अपनी मतलब खाने के लिए होती है, हमारी ज़मीनें हैं, मतलब वहाँ से गंदम आ जाती है, इनकी भी हमारी भी।
अब वो एक सर्किट चल जाता है मतलब।
<clears throat> हमारे तो मतलब हमें तो आटे की परेशानी नहीं है, लेकिन वो गरीब भी हैं जो कि आटा अफोर्ड ही नहीं कर सकते, जो अफोर्ड कर सकता है उनको भी नहीं मिल रहा। तो जो मतलब ख़रीदते हैं जिनकी तो अपनी है वो तो अपना यूज़ कर रहे हैं, जिन्होंने साल साल की एक जमा करके रखी होती है। लेकिन जिनके पास नहीं होती, जिन्होंने रोज़ के रोज़ लेना होता है आटा, वो परेशान हो चुके हैं। अच्छी बात है अगर आ गई है तो चलो उन गरीबों का तो मसला हल हो जाएगा। लेकिन ये गवर्नमेंट से तो हम खुश नहीं हैं पाकिस्तान की, लेकिन जो है ना वो गरीबों का कुछ ना कुछ भला हो जाएगा।
बिल्कुल।
ये है हमारे लिए इंसानियत है।
बिल्कुल।
और अच्छा ही था कि अगर इंडिया से ले लेते तो नज़दीक पड़ती और थोड़ी और सस्ती मिल जाती। बाकी ओवरऑल वीडियो अच्छी थी।
ये वही हिसाब हो गया कि आपके पास ओरिजिनल एप्लीकेशन करने का हिसाब किताब है और आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें। तो पाकिस्तान ने भी वही किया है, आपको डायरेक्ट इंडिया दे रहा है, अगर हेल्प आउट कर रहा है तो उस चीज़ को लेना चाहिए। वही अली भाई की बात के दोस्ती का आती है एक किस्म का इस मुश्किल वक्त में। और ये मत सोचें कि वो एहसान कर रहा है या इस ज़ुमरे में इस चीज़ को लेके इन अ नेगेटिव वे और आप गलत सोच के, और वो जो आपको एक सहूलत मिलनी है और आपका मुश्किल वक्त जो है वो निकलना है, वो भी आपके लिए प्रॉब्लम बन जाएगी। और अवाम जो है वो चाहती है कि इंडिया और पाकिस्तान एक हो जाए।
अवाम तो हमेशा से यही चाहती है कि पीस हो जाए। कुछ अवाम है जिनकी वजह से ये सारा कुछ हुआ हुआ है कि नहीं वो चाहती कि लड़ाई हो, लड़ाई में कुछ नहीं पड़ा हुआ।
बिल्कुल बिल्कुल। अभी तो I think लोगों को समझ आ जानी चाहिए इस चीज़ पे। और पाकिस्तान इस वक्त सही तरह के क्राइसिस जो होते हैं ना टॉप के, उनमें से गुजर रहा है। तो जो वो मुल्क जो कभी बहुत नीचे नज़र आते हैं तरक्की में, और वो अभी पाकिस्तान से भी ऊपर नज़र आ रहे हैं। आप हिसाब लगा लें, बिल्कुल मत बज गई है पाकिस्तान की। और अवाम जो है, कुछ लोग आकड़ में हैं, वो आकड़ में रहेंगे। जो इक़्तिदार में बैठे हुए वो भी आकड़ में हैं। तो भाई आकड़ किस चीज़ की? आपका अपना घर जो है तबाह हो रहा है, मुल्क ख़त्म हो रहा है, किस चीज़ पे हुकूमत करेंगे आप, क्या करेंगे? तो ये सोचना चाहिए। और ये इंडिया ने अगेन वो टेंडर अगर पास ना करते, बंदा उनका बैठा हुआ था, आप लोगों का बंदा बैठा हुआ था, अगर वो टेंडर पास नहीं करता तो फिर प्रॉब्लम बननी थी, फिर इन्होंने मिलते करनी थी, तरले करने थे, वही हिसाब आ जाना था। लेकिन यह कि वीडियो ने अच्छी क्रिएट की है और हमें भी इंफॉर्मेशन मिल गई है कि गंदम आई है और क्या हिसाब किताब हुआ है। और थोड़ा बहुत करंट अफेयर से हम अटैच हो गए हैं वीडियो के थ्रू। जितनी भी वीडियोज़ आती हैं वो बनती हैं और हमें थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है।
जियो पॉलिटिक्स।
ज़बरदस्त वीडियो थी, अच्छी वीडियो थी। इनके चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें भी सब्सक्राइब करें प्लीज़। और इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, पीस।
अल्लाह हाफिज़, पीस।